यह थी पहल है सद्वे तीन साल पहले जो संगोष्टी हुई थी उसमें मैं आप सभी के बीच विस्थार से चर्चा करने का अफ़र मुझे मिला था अब सब चर्चा के अने के बिंदूओं पर जिसा मैं देख रहा था बहुत सी बातों को आपने पकड़ करके उसको लागू करने का काम किया और आगे भी आपकी प्रक्रिया चल रही है और मुझे आद है कि तब मैंने कहा था सीएजी को टुकड़ों में सोचने के बजाएं संपोन तामें काम करने के जरूरत है सिर्फ आखड़ों और प्रक्रियाओं तक ही ये संगठन सिमीत नहीं रह सकता है बल्कि वाकई मैं गुड गवर्णन्स के एक कटालिस्ट के रूप में आगे आना है सीएजी को सीएजी प्लस बनाने के सुझाव पर आप गंबेरता से अमल कर रहे हैं ये मेरे लिए खुशी की बात है और उसके अनेक सुखत प्रणाम भी देश को मिले हैं देश में एकाउंटिबिलिटी और प्राबिर्टी का माहोल बनाने में इसके कारण एक मदद मिलती है एक बातामन बनता है देश में आउटकम आधारित टाइम बाउन तरीके से काम करने की जो व्यवस्ता विक्षित हो रही है उसमें C.A.G. की बहुत बड़ी भ्रुमी का है यह सर्मसंबव तो हो पा रहा है तो इसके पीषे आप और आपके जो साथी है और विशेश कर जो इनको फिल्ड पर काम करना होता है फिल्ड पर जाकर के औडित करना होता है जिए माराइनिंग चलता है तो उसको वहाँ जाना पड़ता है जाकर इके देखना पड़ता है और राज्यों में भी जाकर के महिनों महिनों तक AG अपिज के साथ ही फिल्मे डटे रहते हैं वहाँ बैठे रहते हैं ऐक एक कागज को छानध मिन करते रहते और कभी-कभी तो परिवार के साथ भी लंबे अर्से की दुरी हो जाती है और तब जाकर के इस सारी प्रोसेस निकलती है और ऐसे ही निश्ठावान साथियों के कारण सीएजी की विश्वस्नियता बनी है और मजबूत हुई है साथियों दसकों से खड़ी की हुई इस व्यवस्ता में बहुत तेजी से परिवत्तन लाना अपने आप में बहुत बड़ी चुनावती होती है क्योंकि आप शायद सरकारी व्यवस्ताओं में जिसकी सबसे ज़्यादा उमर है ऐसा को इंस्टिटूट है तो वह सीएजी है कि 1860 में हुआ है और वो भी 1857 के बाद हुआ था तो उसके पीछे एक हिस्ट्री है कभी आप लोग गेस्ट्री जाओगे तो काफी कुछ मिलेगा उसके आजकल तो रिफॉब को एक बड़ा ही बड़ा फंशी वर माना जाता है परί रे हर कोई कहता है मैं भी रिफॉब करता हूँ रिफॉब डा आ जाता है लेकिन असली रिफॉर्म तब आता है जब किसी संगठन में पूरी रैंक और पाई पूरी इमानदारी से उसके लिए तैयार होती है, मोटिवेट होती है और ये बात देश की हर सरकार, हर समस्ता, हर समस्तार पर लागू होती है और जिसमें CAG भी है, CAG की जिम्मेबादाई इसलिए भी अधिक हैं क्योंकि आप देश और समाज के आर्थिक आचरण को पवित्रर रखने में एक एहम भूमिक आनिवाद है और इसलिए आपसे उमीद भी जड़ा ज़्यादा रहती है, साथ्यों नीती के अर्थसास्त्र और अर्डितिंग के प्रेणा पुझ्य चानक के कहा करते थे, ज्ञानम भारह, क्रियाम बिना यानि अगर आपके पात नौलेज है, लेकिन उसको आप सही जगह पर, सही दिशा पर नहीं लगाते हैं, तो वो अपने आप में बोज बन जाता है, वो निरसक हो जाता है और इसलिए आपके पास एक प्रकार से दोहरी जिम्मेदारी है, आपको अपने ज्ञान और अनुभाव का प्रसार करना है, तो साथ-साथ एथिक्स भी मजबूत बनाने हैं, और जिसको चानक के ने अपने पूरी नीती शास्त्र के इंदर सबसे ज़्यादा महत्त जिया थ और इसलिए मैं समझता हूँ कि आज के डिजिटल वर्ड में, बदलती टेक्नलोजी के इस दोर में, आडिट और एशॉरंस की भूमी का और उसमें बढ़लाव बहुत अहम हो चुगे हैं, साथे टेक्नलोजी को आधार बनाकर ट्रांस्परंसी लाने के प्रयास, आप सभी पीते पांच वर्सों से जिननतर देख रहे हैं, सरकार का हिसाबता किताब खूला और पारदर्शी रहा है, बढ़कि एक डेश्बॉर्ड की तरह रहे हैं, जो भी है वो सब के सामने है, जितना भी है वो स्पस्टर दिखता है, टेंडर से लेकर के प्रक्रमेंट तक एक पा जेम, जेम यानि जन्धन, आधार, मोबाईल, इसे सामाने मानवी तक सरकारी योजनाओं को लाप डारेक पहुंच रहा है, और जेम यानि गवर्मेंट इम मार्केट प्लेस, इससे सरकार अपनी प्रक्रमेंट डारेक करती है, आज सरकार की सबाद चार सो से ज़्यादा स्क पहुंच रहा है, जिसके कारण करिब डेड़ लाग करोर रुपिये गलत हाफ हमें जाने से बचे हैं, विशेस तोर पर GST जैसे चुनावती पौण और जतिल सुधार को देश के व्यापारिक सांस्कुति का हिस्सा बनाने में तो आपने भी सराहनी भूमी का निभाई है, इसके से डिजिटल इंफरस्रेक्टर का निर्मान हो रहा है, डिजिटल व्यवस्तास के नागरीक और सरकार के बीच के इंटरफेस को, सद्भाव को, विश्वास को तो मजबुत किया ही है, सरकारी प्रक्रियाओं पर भी इसका सकारात्मक असर पड़ा है, हमारे करने के तौर तरीके भी बदलते जाते हैं, और मैं एक उधान आपको देता हूँ, पहले जो सरकार को पेमेंट होती थी, उसके चालान, नागरिकों को, सरकारी दप्तरों को, ट्रेजरी को, सभी को अलग अलग रखने पड़ते हैं, लेकिन अब फीजिकल कापी की जरूत न बड़ा बरलाव आया है, साथियों, आज जब भारत फाइव ट्रिलियन डॉलर की आर्थिक ताकत बनने की और अग्रसर हो रहा है, उसमें भी आप सभी की बहुत बड़ी भूमिका है, क्योंकि आप जो करेंगे उसका सीधा असर सरकार की एफिजिंसी पर पड़ेगा, सरका पड़ेगा, आप जो कुछ करेंगे उसका सीधा असर भारत में निवेश पर पड़ेगा, इस अब बिजनेस पर पड़ेगा, आज जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, उनको सटीक और भी चाहिए, ताकि वो अपने पांच का सही एग्जेक्वेशन कर सके, वहीं वो ये भी नहीं चाहते कि audit के process बहुत ज्यादा समय लगे, यहीं से आपकी चनोती शुरू होती है, इस चनोती से निपटने के लिए दो काम बहुत जरूरी है, एक skill और training से जुड़ा है, और दूसरा tools से जुड़ा है, जो नए साथी इस profession से जूड रहे हैं, उनको तो updated technology से हमें इनकी skill को upgrade करना भी उतना ही जरूरी है, अब जैसे पूरी दूनिया में, जो auditing से जुड़ी समस्ता हैं, वे cloud-based solution के तरफ बढ़ रहे हैं, इसी तरह technology को लेकर जो best global practices हैं, उनको हमें हमारे system का हिस्था तो बनाना ही है, इंडिया Pacific tools पर भी हमें काम करना है, साथ को हमारा लक्ष है कि साल 2022 तक evidence-based policy making को governance का अभिन्द हिस्था बनाया जाए, ये New India की नई पहचान बनाने भी मदद करेगा, ऐसे में audit और assurance सेक्टर के transformation के लिए भी ये सही दौर है, अब CAG को भी CAG 2.0 की तरफ बढ़ना होगा, मुझे बताया गया है कि आप इस तरफ तेजी से आगे बढ़ भी रहे हैं, ये काम हम तेजी से तब ही कर पाएंगे, जब कुछ गैप को, कुछ कड़ियों को तेजी से जोड़ पाएं, अभी हमारे हाँ जो data generate हो रहा है, वो बहुत विशाल है और अनेक एजन्सियों, अनेक विभागों के पास store है, इस डेटा भी इन एजन्सियों और विभागों ने अपने यूज के लिए collect किया है, लेकिन ये भी सही है, कि अक्सर ये data एक दुसरे के साथ share नहीं किया जाता, ये विशाल data link नहीं होता, इसलिए accountability gap भी natural course में आ जाता है, हमें इसे bridge करना है, और इसके लिए सरकार के स्तर पर भी कुछ कोशिश हो रही है, कदम उठाए जा रहे हैं, और मुझे विश्वाद है, कि आप सब भी इस विशे पर आपस में विचार करेंगे, और दूसरी agency और विवागों के साथ भी साजा करेंगे, और मुझे आद है, फिरिशनी बार मैंने आपके बीच एकी जिले में रोर construction का उदाण दिया था, यह पताया था, कि कैसे एकी जिले में समान लंबाई की सड़क, जब दो अलग-अलग department बनाते हैं, तो कई बार कीमतों में कितना फर्क रहता है, अब अलग-अलग audit के समय में तो दोनों ठीक लगते हैं, लेकिन overall picture को देखे, तो सही नहीं पाए जाते हैं, ऐसे कितने ही उदारण सरकारी विभागों में हैं, जहां पर big data analysis सुधार किये जा सकते हैं, और मैं सबता हूँ, कि जब आप बड़े database को अपने audit के लिए अनालियाज करते हैं, तो आपकी जानकारी evidence based policy making में बहुत काम आ सकती हैं, अगर इसमें CAGS data से जुड़ी जानकारियों के आधार पर advice दे सकें, कुछ institutional solution दे सकें, तो मैं समझता हूँ, इससे देश की बहुत बड़ी सेवा होगी, और मेरा तो आगरे ये भी होगा, कि आप सिर्फ audit के लिहाज से ही नहीं, कि एक think tank के नजरिये से भी सोचें, साथे मैंने पिछली बार institutional memory की भी बात की थी, digital audit और digital governance, अलग-अलग समस्थाओं में इस institutional memory को भी मजबूत करने का काम कर सकती हैं, एक और काम आप आसानी से कर सकते हैं, CAG अनेक अंतराश्टे समस्थाओं का audit करती हैं, दूसरे देशों को audit में technical support देती हैं, आप एक ऐसा institutional mechanism तयार कर सकते हैं, जिसमें international audit करने वाली टीमें अपने अनुभव साजा कर सकें, वहां की best practices को share कर सकें, CAG की audit report जादा सार्थक हो, इसके लिए किया हम audit के topic को विचार में बस करके, कि करने के लिए चुन सकते हैं क्या, इस पर हमें जरूर विचार करना चाहिए, आप अनेज प्रकार के audit कर पे आ रहे हैं, मेरा एक सुझाव है, कि आप process audit पर भी गौर करें, अभी तक तो आप सिर्फ यही देखते हैं, कि process फोलो हुआ या नहीं हुआ, लेकिन क्या उस process पर कोई सुधार संबव है, ताकि निर्धारी लक्ष तक पहुँचा जा सके, यह सुझाव आएगा, अब मैं समझता हूँ कि यह बहुत मदद कर होगा, एक और शिकायट, विभागों की तरब से रहती है, कि CAG audit बहुत जल्दी-जल्दी होता है, जिसके कारण जो findings निकलती है, वो उतनी काम नहीं आपाती है, कैसा संबव है, कि विभागों के internal audit उसमें कैसे मजबुति आए, और वो in tune with CAG कैसे हो, ताकि हम समय भी बचा सके, और efficiency बढ़ा सके, और इससे होगा ये, कि routine audit विभाग खुद जब करते हैं, तो इन सारी बारिकियों के उध्यान दे, ताकि जब CAG वहाँ जाए, तब उसको जो readyment material मिलेगा, उसमें बहुत कम चीजों की जरूत पड़ेगी, और हम efficiency बढ़ा सकते हैं, हम speed भी बढ़ा सकते हैं, साथे एक चुनोती, उस technology से में निपटने की हैं, जो गलत काम करने वालों के पास हैं, अब CAG सही तमाम auditors को, चाहे वो internal हो या फिर external, नई चुनोतियों से निपटने के लिए, innovative तरीके ढूनने ही पढ़ेंगे, और इसके लिए सबसे पहले हमें auditors की core values को प्रोसाइट करना होगा, तब ही हम occupational fraud पर नकेल कस पाएंगे, बीते कुछ सालों में, सरकारी विभागों में fraud से निपटने के लिए अनेक प्रयास हुए हैं, अब CAG को ऐसे technical tools डेवलप करने होंगे, ताकि सांस्थानों में fraud के लिए कोई गुंजाइश ना बचे, और मैं आपको सुझाव देना चाहता हूँ, मैं पिछली दिनों इसका प्रयोग किया है, क्या CAG इस पर सोच सकता है क्या, मैंने भारत सरकार के अलग-अलग department औरों से प्रार्षना की, कि आपके पास ऐसे कौन से प्रॉब्लम है, कि जिसके solution में या उस समश्याओं के समाधान में या delivery में आपको दिक्कत है होती है, शुरू में तो department के लिए ऐसा स्फिकार करना मुश्किल होता है, तो सब का पहला रिपोर्ट तो यह यह था नहीं, नहीं हमारे यह कोई तकलिब में, सब बहुत अच्छा है, कोई तकलिब में, बहुत बढ़िया चलता है, मैं ज़र पीछे लगा रहा, बार बार पूसता रहा, तो अलग-अलग department से करीब-करीब 400 issues आए, उनको लगता था कि इसका technological solution हो तो अच्छा हो, इन 400 issues को, मैंने अलग-अलग-अलग universities के IT-based काम करने वाले students को दिया, और पूरे देख में hackathon चलाया, लाखों नौजवानों ने उसमें हिस्सा लिया, minimum 36 hours non-stop इन टोलियों ने काम किया, उसमें से निकलते हैं, निकलते हैं, निकलते हैं, उपर जब करीब 10-12,000 बच्चे बच्चे, तो मैंने खुद ने उनसे चर्था कि, और आप हैरान हो जाएंगे, इन 400 जो issues निकाले से, अधिक का solution, इन 18-20-22 साल के बच्चों ने निकाल करके दिया, technology-based solution, और सरकार का भी मैं अभिननन करूँगा, कि उसमें से करीक पेरिव 80% उन्होंने अल्रेड़ी अपनी व्यवस्ता में इंकॉर्परेट कर दिया, लागू कर दिया, क्या CAG, कि आज जो चुनोतियां है, जैसे अब आप प्रेजेंटेशन में बताएं कि एक हॉस्पिटल का ओडिर करना, इन्हें कितना बड़ा technical काम है, कैसे करना, अब आप तो उस फिल्ड के हैं नहीं, कोई एक डॉक्टर मिल जाएं वो आपको कहें, तो आप उस दिशा में जा करके देख लेंगे, क्या हम इस प्रकार की चीज़ों के लिए identify करके इतने-इतने issues हैं, टेक्निकल-टेक्निकल सॉल्यूशन निकाले जा सकते हैं, तो आप अगर इस प्रकार से issues इन नवज़वानों को दें, और मैं HRD मिनिस्ट्री को कह सकता हूं कि वे इसके साथ कोडिनेट करें और इस प्रकार के हैकेतन हो, जो CAG के लिए ऐसे टूल बनाएं, CAG के लिए इस प्रकार के solution लेकर के आएं, आपके कुछ लोगों को उनके साथ विचार मिमस करने का मोका मिले, तो मैं समझता हूं कि अच्छा मेकैनिजम और ये यरली किया जा सकता है, ये हैकेतन, इससे ये भी लाफ होगा, कि हमारे देश की युवाद पीड़ी है, उसको भी पता चलेगा, कि हिंदुस्तान की शासन वेबस्ता की सबसे व्रिद्ध, अनुभवी, इस इंस्ट्यूटिशन कैसे कैसे काम कर रहे हैं, कितनी कितनी चुनाउतियों को लेकर के चलती है, मैं समझता हूँ कि इस काम की और सोचा जा सकता है, और देख रहा कि ये, और ऐसे प्रयासों से, देश के सामान्य मानवी की परिशानी कम होगी, और देश की तमाम संस्थाओं पर उसका भरोसा भी मजबूत होगा, अट अधे सेम टाइम, गवर्मेंट मेकानिजम जो है, उसका और आपका भी इन दोनों में तारतम में बने गाओं। मुझे भी स्वाथ हैं कि C.E.G. देश की तमाम अपेक्शाओं पर ख़ड़ा उतरेगी, और नू इंडिया को, क्लीन इंडिया, वो बाला नहीं, जो मैं करता हूँ, आप बाला दूसरा है, बनाने में अपनी भूमिका को ससकत करेगी, और मेरा आप से अगर है, एक तो होता है, हम आडिट करें। लेकिन क्या आडिट, किसी को कटगरे में काम करने, खड़ा करने के लिए तो ठीक है, लेकिन क्या हम बहीं पर रुकने के लिए हैं क्या, जी नहीं। हम कहीं पर भी हो, किसी भी अमरेला के नीचे काम करते हो, लेकिन अल्टिमटली हम सब देश के लिए काम करते हैं, देश के उजवल भविश के लिए काम करते हैं, हमारी आने वाली पीडियों के लिए काम करते हैं। और इसलिए हम यह जो मेहनत करते हैं कि क्या वो गुड गवर्णनस के लिए गाम आसकती है क्या कि एफिशनसी के लिए काम आसकती है क्या और यह कि आ जा सकता है जैसे हर बार जरूरी नहीं है कि जो है उसमें से हम कमिया खोजे और बार ज़रूर नहीं है लेकिन अगर साल के प्रारम में ही आप एक 10 डिपार्टमेंट पकड़ लें दस डिपार्टमेंट के समण्ध में ब्रेंस्टर्मिंग हो डिपार्टमेंट के साथ आपके लोगों के साथ जिसकी इसमें महरत है ग्रास्टूट लेवल पर भी कोई काम करते वाला वो भी हो, डिस्ट्रीक लेवल पर काम करने वाला हो, स्टेट लेवल पर करने वाला हो, नेशनल लेवल पर हो, ब्रेंस्टॉर्मिंग करके, मान लीजे एक डायरेक्टिव आप 100 पॉइंट निकालते हैं, और उनको कहा जाए कि देखे भी हम एक साल के बाद audit के लिए आएंगे यह हम सबने मिलकर जो 100 पॉइंट निकाले हैं आप अपने काम को इस 100 पॉइंट के तराजू पर द्यारत तोलिए आप जो चीजें record रखेंगे इन 100 पहलू को उसमें जरूर ध्यान रखिए इसका मतलब यह हुआ कि जो audit mind है वो पहले से उसको इंगित करेगा कि देखिए आपको गलती नहों इसके लिए हमें आपको प्रफॉर्मा देता हूँ आप देखिए इससे फर्क एपड़ेगा एफिशन से बढ़ेगी गवर्नन्स के पहलू में नए बाते उजागर होगी जो सरकार्गी अपने आप में एक स्ट्रेंद बन जाएगी और इसलिए मैं चाहूंगा कि हम ऐसे भी कुछ प्रयास कर सकते हैं क्या दूसरा आपने दे नंऺित्यका वकांब बजेट में आप्स हाॉस में हम आउटकम रिपोर्ड भी रखते हैं ज gehen फेले हमारी हkee है नहीं था क्योंकि आूपूट की चर्ता था बड़ी सरल होती है के 10 रुप्या था 10 रुप्य दे दिया क्या क्या क्यों किया कैसे किया किसके लिए किया किसके ल प्रोसेस बढ़िया, प्रोडक्ट बढ़िया, आउटकम कहां कम होता है, जहां पर चोड़ी होती है, आउटकम कम होता है, बात अलग है, जाना तर बैड गवर्नस उसके लिए जिम्मेबार होता है, अगर गवर्नस सही है, तो नेचनल कोर्स में आउटकम और एफिजनसी नज़राती है, और इसलिए हम अपनी बातों को गुड गवर्नस का भी एक हिस्सा बना सकते हैं, और इसलिए मैं कहूंगा कि क्या टार्गेट था, क्या एचिव किया गया, और इसके लेकर आपका दर्श सकूर्ण बारी होते हुए भी मैं जुरूप जहूंगा कि हम एडवांस में अपने इन संस्थानों को मजबूत बनाने के लिए कैसे आगे बढ़ सकते हम प्रयास करें, मैं फिर एक बार आज आपके बीच आने का मुझे मोका मिला है, आप सबको देश के एक उत्तम सेवा कर करने के लिए बहुत बहुत शुबकामनाई देता हूँ, 2022 में आज़ादी के 75 साल होंगे, क्या सुये जी, 2022 आज़ादी के 75 साल, एजां इंस्टिटूशन हमारे टार्गेट क्या होगे, हम इस इंस्टिटूशन को और अधिक friendly कैसे बनाएंगे, प्रोड़क्टिव कैसे बन बनाएंगे, good governance में contributor कैसे बनाएंगे, हमारे इस अनुफव का उप्योग, बुराईयां डूंडने की जिसकी ताकत है, उसकी बुराईयों को रोकने की भी ताकत होती है, जिसकी बुराईयों को रोकने की ताकत होती है, जिसको बुराईयां होने से बचाने की भी ताकत होती कि हैं क्या हम इनी सभी पहलियों के साथ जूड़ करके इस सारी इतनी बड़ी इंस्टिटूशन का हम और एक अधिक प्रभावी उप्योग कर सकते हैं और मैं मानता हूं कि यह संभव है मैं मानता हूं कि संभव है आपको लगेगा कि फाइले देख देखते करके तंग आ जात हैं जिसने देश के नक्षे को देश की एक जो सोच है उसको बदलने में बहुत बड़ा रोल प्रे किया है और यह हो सकता है इसी आप एक शाओं के साथ मेरी आपको बहुत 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 दनिवाद तो कैक के कार्यों को और अधिक प्रभावशाली बनाने के लिए कई सुझाओ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने इस कारिक्रम में दिये हैं उमीद है कि इस तंगोष्ठी में विचार विमर्ष के जरिये जो निशकर्ष निकलेगा उसे नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को और बेहतर बनाने में मदद मिलेगी कर दो एवं में विमर्ष निकलेगा परीक्षक को और शूमाँ को और बनाने में में दोड़ हैं